नमस्कार विद्यार्थियों, काव्यांग परिचय के अंतर्गत हम अलंकारों पर बात कर रहे थे और हमने अपनी पिछली कक्षा में यमक और श्लेष अलंकार के बारे में पढ़ा, उनमें अंतर किया। अब हमारा अगला अलंकार है उपमा अलंकार। उपमा अलंकार अर्थालंकार के अंतर्गत आता है। उपमा का सामान्य अर्थ है किसी वस्तु की अन्य किसी दूसरी वस्तु से समानता के आधार पर, साम्य के आधार पर तुलना करना, या जहाँ दो वस्तुओं में समता प्रदर्शित की जाती है वहाँ उपमा अलंकार होता है। और यह समानता आकृति, रूप, रंग या गुण के आधार पर होती है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जहाँ किसी वर्णित वस्तु की उसके किसी विशेष गुण, क्रिया, स्वभाव आदि की समानता के कारण अप्रस्तुत वस्तु से तुलना की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। वर्णित वस्तु यानी जो प्रस्तुत है वो उपमेय और जो अप्रस्तुत है वो उपमान होता है। आगे हम और इन चार इनके बारे में आपको बताएंगे। जैसे उदाहरण, एक उदाहरण से समझते हैं। सीय मुख शशि के समान है सुंदर। तो यहाँ सीता के मुख की सुंदरता अर्थात विशेष गुण की तुलना शशि की सुंदरता से की गई है। उपमा के चार अंग माने गए हैं: उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। उपमेय जिसकी समता की जाए, जिस वर्णित वस्तु की तुलना की जाती है। जैसे उपर्युक्त उदाहरण में सीय मुख उपमेय है, इसे प्रस्तुत भी कहते हैं। दूसरा है उपमान, जिस वस्तु से वर्णित उपमेय की तुलना की जाती है। उपयुक्त उदाहरण में सीयमुख की तुलना शशि से की गई है, अतः शशि यहाँ उपमान है, यानी जिससे समता की जाती है, इसे अप्रस्तुत भी कहा जाता है। तीसरा है साधारण धर्म, वह गुण या विशेषता जिसके विषय में उपमेय और उपमान की तुलना की जाती है। उपयुक्त उदाहरण में मुख की सुंदरता, जो मुख का गुण है, उसकी तुलना शशि की सुंदरता से की गई है। अतः यहाँ सुंदरता साधारण धर्म है जो उपमेय और उपमान दोनों में विद्यमान है। तो साधारण धर्म में जिस कारण समता की जाती है, यानी दोनों में जो बात समान हो, वो। वाचक शब्द, चौथा आता है वाचक शब्द। उपमा के चार अंग हमने पढ़े, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। वह शब्द जिसके द्वारा उपमेय और उपमान में तुलना का भाव प्रकट किया जाता है। उपर्युक्त उदाहरण में समान शब्द द्वारा सुंदरता की तुलना की गई है, अतः यहाँ समान वाचक शब्द है। सा, सम, सी, सदृश, सरिस, समान, ये सब वाचक शब्द हैं। उपमा अलंकार के दो भेद हैं, पूर्णोपमा और लुप्तोपमा। पूर्णोपमा जहाँ उपमा के चारों ही तत्व मौजूद होते हों। अब चार तत्व कौन से हो गए? उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। ये पूर्णोपमा है। जैसे उदाहरण, पीपर पात सरिस मन डोला। उपयुक्त उदाहरण में मन क्या है? उपमेय। पीपर पात उपमान, डोला धर्म है और सरिस वाचक शब्द। तो चारों अंग मौजूद हैं, अतः यहाँ पूर्णोपमा हो गया। अन्य उदाहरण, फिर परियों के बच्चों से हम सुभग सीप के पंख पसार, समुद्र पैरते शुचि ज्योत्सना में पकड़ इंदु के कर सुकुमार। इसमें पूर्णोपमा अलंकार है क्योंकि हम यानी बादल उपमेय और परियों के बच्चे उपमान के मध्य वाचक शब्द से द्वारा सुभग रूप धर्म की समानता दिखाई गई है। सुभग यानी सुंदर, अर्थात उपमा के चारों तत्व यहाँ मौजूद हैं और इसीलिए यहाँ पर लुप्त पूर्णोपमा अलंकार है। फिर आता है लुप्तोपमा, जहाँ उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द में से किसी एक या एक से अधिक अंगों का लुप्त हो जाना यानी नहीं हो, वहाँ लुप्तोपमा होता है। जैसे मुख कमल जैसा है, यहाँ मुख उपमेय है, कमल उपमान है और जैसा वाचक शब्द है, लेकिन यहाँ साधारण धर्म या समान धर्म नहीं है, इसीलिए यहाँ पर लुप्तोपमा अलंकार माना जाएगा।
अब अगला हमारा अलंकार आता है रूपक अलंकार। रूपक अलंकार अर्थालंकार के अंतर्गत आता है। जब उपमेय का उपमान में निषेध रहित अर्थात अभेद आरोप किया जाता है तो वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। अर्थात उपमेय का उपमान में अभेद रूप से आरोप कर दिया जाए, एक वस्तु पर दूसरी वस्तु का आरोप किया जाए या एक वस्तु को दूसरी वस्तु का रूप दे दिया जाए या एक वस्तु को दूसरी वस्तु बना दिया जाए, कुछ भी हम कह सकते हैं, वो रूपक अलंकार है। जैसे अधर लता के फूल सुनहले लाज अनिल से झर जाते। प्रस्तुत पंक्ति में अधर उपमेय में लता उपमान का अभेद आरोप किया गया है और इसी प्रकार लाज उपमेय में अनिल उपमान का अभेद आरोप के कारण यहाँ रूपक अलंकार है। या फिर चरण कमल बंदो हरिराई, यहाँ भगवान के चरण उपमेय हैं, कमल उपमान का निषेध रहित आरोप होने से रूपक अलंकार है। चरण सरोज पखारन लगा, यहाँ चरणों को कमल ही बना दिया। मुख कमल है तो मुख पर कमल का आरोप कर दिया गया है, अर्थात मुख को कमल का ही रूप दे दिया, इसलिए यहाँ रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार के तीन मुख्यतः भेद हैं, सांग रूपक, निरंग रूपक और परंपरित रूपक। सांग रूपक, इसमें उपमेय में उपमान का आरोप अंगों सहित होता है, इसलिए सांग रूपक है। जैसे उदाहरण से समझेंगे, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, ताराघट उषा नागरी। यह अंबर में पनघट का, तारों में घट का, उषा में नागरी का अभेद रूप से आरोप किया गया है और कहा गया है कि उषा रूपी नागरी अंबर रूपी पनघट में तारा रूपी घट को डुबो रही है, इसलिए यहाँ सांग रूपक अलंकार का सफल निर्वाह है।
दूसरा है निरंग रूपक, जहाँ अवयवों से हीन उपमान का उपमेय में आरोप किया जाता है, यानी पूरे अवयव जहाँ नहीं होते हैं। ओ चिंता की पहली रेखा, अरि विषवन की व्याली, ज्वालामुखी विस्फोट से भिन्न, प्रथम कम सी मधवाली। इसमें चिंता में विषवन की व्याली, ज्वालामुखी स्फोट की भीषण कंप आदि अंक रहित उपमानों का आरोप है, तो यहाँ निरंग रूपक है। और तीसरा आता है हमारा परंपरित रूपक, जहाँ उपमेय में उपमान का एक आरोप दूसरे आरोप का कारण बनता चलता है और आरोप की परंपरा सी बन जाती है, वहाँ परंपरित रूपक है। जैसे बाड़व ज्वाला सोती थी इस प्रणय सिंधु के तल में, प्यासी मछली सी आँखें थी विकल रूप के जल में। आँखों में मछली का आरोप और रूप में जल का आरोप किया गया है, तो यहाँ परंपरित रूप है, एक परंपरा सी बन जाती है आरोप करने की। अगला आता है उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार में एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाती है, अर्थात एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान लिया जाता है। जनु, मनु, जानो, मानो, ये सब इसके वाचक शब्द हैं। जैसे साधारण सा उदाहरण, नेत्र मानो कमल है। नेत्र वास्तव में कमल नहीं है, किंतु उसे मान लिया गया है और दोनों वस्तुओं में कोई समान धर्म होने के कारण ऐसी संभावना की जाती है। उदाहरण, कहती हुई यों उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिमकणों से पूर्ण मानो हो गए पंकज नए। यह उत्तरा के नेत्रों के आँसू, ये उपमेय है, इसमें ओस कण युक्त पंकजों जो उपमान है उसकी बलपूर्वक संभावना की गई है और मानो यहाँ पर वाचक शब्द है। उत्प्रेक्षा के भी तीन भेद किए गए हैं, वस्तुत्प्रेक्षा, हेतुत्प्रेक्षा और फलोत्प्रेक्षा। वस्तुत्प्रेक्षा, इसमें एक वस्तु की दूसरी वस्तु के रूप में संभावना की जाती है। जैसे उदाहरण, स्वर्णशालियों की कलमें थी दूर दूर तक फैल रही, शरद इंदिरा के मंदिर की मानो कोई गैल रही। दूर दूर तक फैली स्वर्णशालियों की कलमों में शरद इंदिरा के मंदिर की गली की संभावना मानववाचक शब्द के माध्यम से व्यक्त हुई है।
दूसरा हेतुत्प्रेक्षा, जब अहेतु में हेतु की संभावना की जाए तो वहाँ पर हेतुत्प्रेक्षा होता है। बार बार उस भीष्ण रव से कंपती धरणी देख विशेष, मानो नील व्योम उतरा हो आलिंगन के हेतु अशेष। जल के रूप में आकाश के पृथ्वी पर उतर आने का कारण पृथ्वी का कांपना कहा गया है, जो असिद्ध हेतु है। और तीसरी है फलोत्प्रेक्षा। इसमें अफल में फल की संभावना की जाती है, अर्थात जो फल या उद्देश्य नहीं होता उसी को फल या उद्देश्य मान लिया जाता है। उदाहरण, मनोह विधि तन अच्छ छवि स्वच्छ राखी बेकाज, दृग पोछन दृग पग पोछन को किए भूषण पायन दाज। बिहारी ने इस दोहे में स्त्री के शरीर के आभूषणों को दृष्टि का मैल पोंछने और स्त्री के सौंदर्य को निर्मल बनाए रखने के फल के लिए पायंदाज बना दिया, जबकि आभूषण ये काम नहीं करते। तो अफल में फल की संभावना कर ली। जो शरीर के आभूषण है वो तो उसके सौंदर्य को बढ़ाने के लिए थे, लेकिन उसमें उनसे बिहारी जी ने क्या कहा कि वो तो मैल पोंछने का काम कर रहे हैं, यानी सीधी हमारी जो दृष्टि है वो सबसे पहले नायिका के शरीर पर ना जाकर के कहाँ अटक जाएगी, उनके आभूषणों पर अटक जाएगी। तो यहाँ पर फलोत्प्रेक्षा है। इस प्रकार आज हमने तीन अलंकार पढ़े, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा। तीनों ही अर्थालंकार के अंतर्गत आते हैं। अब हम अपने जो अगले अलंकार हैं उनका अध्ययन अपनी अगली कक्षा में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।